नमस्कार विद्याथी मित्रो वेट डिजिटल एजुकेशन मा वों परेश्विरडिया अब सर्वे मित्रों नुहार देख स्वागत करूँछू मित्रो आपणे जोयरिया चे दोहरण 1220 इतियास चेमा पाठ 3 यहार चैमा अगड चर्चा करवानि छे मित्रो क्या रितना भारत मां, बृति शत्ता चे बहरत मां अआथ्मा 2 तांट्र गाल माँ छे द्वी मुखी वहिवटी तंत्र सरू थायोतु। कय रितना आने कोणे करियोत। नि कय रितना अमनों अंत आवियो। क्यब ब्रिटीस कम्पणी ना बंगाल माँ वास्तविक सासक सत्तर सो पांसेट माँ बनी चुकिया था। कों अलता टो कि युख कमपनी चे ये वास्तविक शास्त्ता बद्री को ना avanz हाती तो कि ब्रिटीस मेन पना या ko नशान में बिग Videastern साथ ही वास्ता बारी चे तैशना को नहीं पना अँट यह युखी ओ खर गे युख – राज खर दूर्श कम्पनी उपर आधारेत हतों कम्पनी दीवानी अधिकार प्राप्त करी महसुल उगरावानू सरू करियो तेने उप्षुबेदार नी निम्नुक करवानू अधिकार मेडवी न्याई पोलिस बनने उपर नियंत्रन स्थापियो अले के जो कम्पनी जैसुँ गेरू तो के नियाई पोलिस बनने उपर नियंत्रन पन पोतान अंडर मा लईली धा हता। इत्यासकारो बंगालनी आ व्यवस्थाने द्वीव मुखी तंत्र तरीके उडखावे छे। कारण के सत्तानू नियंत्रन कम्पनी ना पासे हतू परन्तु प्रसांसनी जवाबदारी नवाब प से हती। बंगालनी प्रजा माटे कठिन परिस्थिती हती। कारण के कम्पनी ने नवाब को इन तेमनों हीत करे तेम न हतू और कम्पनी ना अधिकारो बंगालनी प्रजा पर अत्याचारो करता। शुग लिए करें दिव मोखी साषन के लिए शाहमाटे। तो सुगे छे परन्तु परणतु प्रसासनी करें के स fennaald करता करिता को नवाब पर से सत्तन पर जवाबदारी नवाब पर अवग बद्धे को नवाब के न कृते को से ती यादा हर। नवाब करवाने तो वह एक तरफी तो चाले हैं नहीं, किमकि तो आवक महिसुल मल नचल नचल परिस्थिते बनने विपरित अधि यही बंगालि प्रजान से यह तो कह बाई, कंपनी के नवाब कोई त्यम नुग हित करें हैं, नइ के एम तो के company नो एकट target है तो बारत मां थी गम्यम करी ने पारत ने लुटू पारत मां थी लही लेऊ ए नो है तो जहारे नवाप करवा धारे तो पड़न ना करी सके शामाटे तो के नहीं पाए कोई आवक ना थी है किमकि आवक ना sources बदा को नहीं पासे हाता company पासे हाता अच्छी एमकेश के कम्पनी ना जी कर्विए बंगाली प्रजा उपर अत्याचार करता आता अने आप द्वी मुखी सासन पद्धती ने बंगाल नू भयंकर सोशन कर्यू तेथी बंगाल गरीबी और बेहाली नू भोग बन्यू और बंगालमा दुसकालों नी परंपरासर ज आती है एक संब्रूज प्रांट विश्तार हतो कि जे मां आद्वी मुखी सासन पद्धती ने लिद्धे सुची हूँ तो के बंगाल नी प्रजा गरीब और बेहाली बनी बनी गए और आने लिद्धे छे इक बंगाल छे हवे पछी दुसकाल नी सरुवात ये मां थाई कंपनी ना शरुवा परित्धानी स्थापना फवरन हेस्ट ये इना समयमा कई रीतिना ब्रीटीश सता चे जांठ कंपनी श्यें भारत मा सर्वा परी बने च्पा तो जबही ये जर्चा का लिये तो के वरन हेस्टिंग कोन्वलिस अने वेलेशली शंय मां इस्ट इंडिया क पोत्ता ना वर्चेस्व विश्तार करियो होतो। मराठा वोने पन हार स्विकारवी पड़ी। हवे भारत मां मराठा सीवाई कोई संस्था अंग्रेजुन सामें टकी सके तेम नोती। तो सुन कहाँ एक टिपू सुल्तानी हत्या करी आ सीवाई। तो के दिल्ली मां पने में पोतानों अधिपत्य जमाई दीदू कोणे अंग्रेज हो ये। साथे साथे मराठा वोने अपन हार स्विकारवी पड़ी। हाँ पन आ समय हम कई शेका एक मराठा सीवाई। मराठा वो ये हैस्टिंग ना समय प्रतिष्टा मेडवाना प्रहत्ना करिया आ समय चार भाग मां वेच्याई शुक्या हत्या। ईल्डे शिवाजी सामयमाँ खुब अपन आगल ना पठो मां पन चरचाकरी सिवाजी निम्हाई। तो ये समय नाम ना मराठा ने शारी है थी, पड़ अंग्रेजुसामी क्याक ने खेके नो हार थे पड़ पाच्छल थी येमने पाच्छो छे येम सत्ता पोता नी उभी करवा मैंग पोता नाम बनाव मैंगा पण हवे सुन थे ग्यों तो के मराठा चार भाग मा वेचाय चुक्या हद्दा अले ये क्याक ने खेक पोसिबल छे ने के हम तो के सत्ता नी वेच नी थे जाए तो सोभाई छे के एक मतर जड़वाई रहा है तेमने संयुक्त मोर्चो बनावी ने ब्रिटीश रो विरुद युद आदर्यू पुना मा पेश्वाए नागपूर मा अप्पा साहेबे माधवरावना होल करे अंग्रेजो विरुद युद शरू करियू यह समय अंग्रेज कोण तो के बैए हैस्टिंग यह पुतानी संपूर ताकात लगावी पेश्वा भोशले होल करनी सेनाव हरावी दीदी यह समय अंग्रेज कोण तो के बैए हैस्टिंग यह पुतानी संपूर बैच्थने संपूर विरुद यथा पुतानी संपूर्पासे आवेला बिठूर जागिरने मोकली दीद अने मुंबई प्रेशिदेशी नी रचना करी पेश्वाव पासे आवेलू बिठूर बिठूर ना जागिरदार बनाएवी दिधा और मुंबाई मा प्रेशिडेंसी नीमनुक करवा हमा आवी अंग्रेजोद्वारा होलकर ने भोशले ये पण शर्णागती स्विकारी संधी करी आरिते इस वीशन अढ़ार सो अढ़ार सुधी मा पंजाब ने सींधने बाद करता मोटा भागनो भारत अंग्रेजोना नियंत्रन मा आवी चुकियो तू अने तेमनी सर्वोपरता स्थापाई गए हती तो जो शर्णागती स्विकारी लिदी आरितने अढ़ार सो अढ़ार सुधी मा तो पंजाब ने सींधने बाद करता अंग्रेजो भारत ना मोटा भाग मा पोतानो आधिपत्य जमावी चुकिया हत्ता अने शर्वोपरिपण बनी चुकिया था माटे अंग्रेज इत्यासकार P.E.R. Roberts अहिथी ज भारत मा आधुनिक युगनो प्रारंभ होआनू मनोंद्रेज अंग्रेज इत्यासकार P.E.R. Roberts अहिथी ज भारत मा आधुनिक युगनी शर्वाद थे होए यह पोतानी रचनाओ मा नोंद्रेज जोई एमा नेक्स्ट सिंध पर विजे अले के सिंध जे प्राहंत आपड़े वाद केरी एनी पर अंग्रेज जो कई पुदितना पोतानों आधिपत्य जमावे चे तो एनी वाद करिये तो के अंग्रेज जो ए भारत जित्वानू पोतानों कारिय अड़ार सो अड़ार थी अड़ार सो शत्तावन सुदि सुपरे करियू जेमा सिंध नों विजे महत्व पूना अले एम केवाई के अंग्रेज जो ए आजे अड़ार सो अड़ार थी अड़ार सो शत्तावन सुदि चे आ कारिये सतत आगल वधैरू एमा कोई महत्वनू जे विजे मेलवो हुए तो अंग्रेज जो एक यांकनीक पोतानी आगम बुद्धी वाप्री ने युँ केवाई के अंग्रेज जो ए छे पोतानी सत्ता जित्वन नकिये गए तो के सिंध प्राण अफगानिस्तान अने सिंधना रस्ते रस्या भारत मा पोतानू वर्चस्वन न वधारे तेम माटे आम करू तेमना माटे अनिवारी हातु केम तो के अफगानिस्तान ने जे सिंधनी रस्तो छे एनी वच्चे छे पोतानू शू करी ना दे पोतानू वर्चस वभूना करी दे ए एतु थी आ विस्तार जीतो फरज्यात बनी गिये तो कोना माटे अंगरे जो माटे सिंध नदी पर वेपार माटे पन बहु उप्योगी अती एक सिंधी अले के एक सिंध डर्शो बत्रिस्त द्वारा सिंधना अमीरो ने सिंधना वेपारियो मार्गो ब्रिटीशरो माटे खोली दिद्यादा त्यारे एक बिजा सिंध पर थै परंतु 626 छेवटे चाल्स नेपि सिंध पर आक्रमानकरी ने सिंधने ब्रिटीश सामराजियमा भेढ़वी दिदू अले सुंगे चे मित्रों तोले के पेली जेए एक सिंध नदी चेही उप्योगी अती एक संधी थै एक संधी अंतर्गत सिंधना जेपण काय अमीरो होता एक सिंधना वेपारी माटे मार्ग ब्रिटीश हरो माटे कुली दिदा के एक संधी अंतर्गत हवेपची भारत मा आओ जे सिंध प्रान्त मा पन ब्रिटीश हरो पोतानों अधिपति यह राक्षे पन एक बीजी संधी पन करवा माई वी पन ये छेले बदू ना चाये छेले चाल्स नेपियर कई व्योगती चा ब्रिटीश सरो नो एक महत्वनों सासत डेल हाउसी तो डेल हाउसी नी खाल्सा नीती शूं हाती एन आई चर्चा करवानी चे तो भारत ना गवर्नर जनरल तरीके आवेला अधर सोटतालिस मा डेल हाउसी तीज समगर भारत उपर अंगरेज साचान लाध्वाना प्रियासो करिया आता अलेके भारत मा गवर्नर जनरल अलगल गये वाजेमा आपने आगर वातकेरी वेलेसली ने विल्यम बेंटिंग ने कोनता होर्स्टिंग ने हेस्टिंग ने बदा आता तो एनी पच्छी तो कई वेक्ति एगो अधर सोटतालिस मा डेल हाउसी और डेल हाउसी ये प्वेलधि जेवी नीती रह खी थी कैशा है आपने भारत उपर पतानों आधिपत्या जमा आउँस्ट तेमने कहीं के भारत ना देशी राज्यों नो अंत भाहू अच्छा समय मा आउवा नो उन्त भारत ना डेश्य राज्यों नो ना तो अधिसाश्माई पहारत जित्वा माटे एक विचित्र सिध्धान खाल्चा निती द्वारा भारत ना राज्यों ने हडप करवानु सरू करियो अगे में निती अगल वधर भ्यक्ति जित्वा भारत ना राज्यों खाल्चा निती अगल वधर्ट ना राज्यों सरू करियो आशिद्धान प्रमाणे कोईपन राज्यानों पोतानों सासक उत्राधीकार वगर मृत्यू पामे तो तेनू राज्या अंग्रेज सामराज्यामा भेडवी देवानों हतु। आशिद्धान प्रमाणे कोई राज्यानों प्रमाणे कोई राज्यानों सामराज्यामा भेडवी देवानों प्रमाणे कोई राज्यानों सामराज्यामा भेडवी देवानों प्रमाणे कोई राज्यानों प्रमाणे कोई राज्यानों सामराज्यामा भेडवी देवानों प्र इन पर देख भुत्पुर्व राजावा इंकार राजा अने मान्येत आपपानों और पेंचन आपपानों इनकार करियो आसी धन प्रमाने करना टक, सुरत और तांजोर ना राजानी उपादिवो छिन्वीली दि ये भारत ना भुदपूर्व जुना जे पहला ना राजावता जेने पेंशन आप महम आउतु तो ये पेंशन नीती येने बंद करी दिधी और आ मान्यता अंतर गद कया कया राजावने छेही रद करी दिधी मान्यता तो के करणा अटकना, सुरत ना, तांजोर ना इब दैन पहला ना विस्तार में अंग्रेज राजीनी स्थापना पोना करवामा आवी पशाथे साथे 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 जे भुदपूर पेष्वाएवा कोण था बाजीराव वीत्या एना पुत्र जे महत्वना व्यक्त येता ना साहेब तो नाना साहेब ने परण केक प्लेंशन आप मा तो ये पने बंद करी दिदू, और साथे साथे अवद ने हूं कर दिदू, गेर मानिय बने दिदू, कि अवद आर नियम ने पालन करतो न थी, और लिया माटे हैने चेहिसो करी देवामा हुँषे, ब्रिटीस माँ स्रीकरी सत्ता माँ भेडवी देवामा आउँषे, और आ ब पाथनी सर्वात करीती तिया थी के भारत मा ये उरोप्यान प्रजया कही रितना आएवी, शा माटे आएवी ति याथी, के आपड़े चेले चेहिसो करी ब्हारत मा शत्ता मा अंग्रेजो कही रितना सओची सक्थी शाली भेना, येनी आए आए अपड़े चर्चा करी, अन झाल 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 झाल